सर्दियों के समय में बाजारों में कई प्रकार के मौसमी हरी पत्तेदार सब्जियाँ उपलब्ध होती हैं, जो न केवल शरीर को स्वस्थ रखने में मदद करती है, बल्कि आपकी खूबसूरती को भी निखारती हैं। ये हरी पत्तेदार सब्जियाँ vitamin C, iron, protein, potassium जैसे पोषण तत्वों से भरपूर होती हैं। ठंड के मौसम में ये सब्जियाँ आपकी सेहत के लिए बहुत फायदेमंद होती हैं और आपके शरीर को स्वस्थ रखने में मदद करती है। इस सीजन में जहाँ एक तरफ कुछ चीज़ों से परहेज करना पड़ता है, वहीं ग्रीन वेजिटेबल्स को डाइट में शामिल करना बहुत ज़रूरी होता है। लखनऊ के जीएमयू की chief dietitian doctor Sunita Saxena से जानिए कि सर्दियों में हरी पत्तेदार सब्जियाँ खाने के क्या फ़ायदे होते हैं।
आप बहुत ही अच्छा मतलब क्वेश्चन पूछा है क्योंकि इस टाइम अ, विंटर्स चल भी रही है और कहा जाता है कि जो सर्दियों का मौसम होता है और इस मौसम की जो सब्जियाँ होती हैं, हरी सब्जियाँ, तो कहते हैं कि इनके अंदर भरपूर मात्रा में पौष्टिक तत्व होते हैं। तो अगर आप इनका हम इस्तेमाल करें तो अ, काफ़ी सारे पोषक तत्व जैसे कि अ, आयरन है, फोलेट है, कैल्शियम है और बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट रिच होते हैं। तो अगर इन इस मौसम में इन सब्जियों का इस्तेमाल करें तो शरीर को बहुत सारे पोषक तत्व मिल सकते हैं, जिससे काफ़ी कुछ इम्यूनिटी बॉडी की बूस्टअप हो सकती है। देखिए अ, जैसे कि अभी विंटर का मौसम है या गर्मियों का भी मौसम है, तो इसमें जैसे कि पत्तेदार सब्जियाँ कहिए, ख़ास तौर से कॉमन ग्रुप पत्तेदार सब्जियाँ, जिनके अंदर पालक है, सरसों है, मेथी है, बथुआ है, चौलाई है, तो ये जो सब्जियाँ हैं, तो इनके अंदर आयरन की मात्रा बहुत अधिक होती है, कैल्शियम बहुत ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है और बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट रिच होते हैं कि सेलेनियम है, कैल्शियम है, विटामिन सी है इनके अंदर, जो कि हमारी बॉडी को अ, इम्यूनिटी प्रदान करते हैं और जब इम्यूनिटी बॉडी के अंदर अच्छे से होगी तो हम बहुत सारी बीमारियों से बच सकते हैं। तो अगर हम डेली इनका इस्तेमाल किसी न किसी रूप में 100 ग्राम पत्तेदार सब्जियों का अगर इस्तेमाल करें तो पोषक तत्व काफ़ी मात्रा में मिल जाते हैं। और प्राय देखा जाता है कि छोटी एज ग्रुप के बच्चे या एडल्ट ग्रुप, वो पत्ते वाली सब्जियाँ खाना नहीं चाहता है, उसे बहुत अच्छी नहीं लगती हैं सब्जियाँ। तो मैं उनसे, उनकी मदर से, उनकी माँओं से ये कहना चाहूँगी कि अगर बच्चे नहीं खाते हरी सब्जियाँ तो उन्हें किसी भी रूप में, जैसे कि आटे में मेथी काट के दे सकते हैं, दाल में पालक डाल के दे सकते हैं, बथुआ डाल के दे सकते हैं और इनका सूप बना के दे सकते हैं, इसकी कोई कटलेट बना के दे सकते हैं, क्योंकि बच्चों को थोड़ा-सा कटलेट और ये सब चीज़ें, पराठे, ये सब पसंद आते हैं, तो आप इनको किसी भी रूप में दें, पर हरे पत्तेदार सब्जियाँ जैसे पालक, मेथी, बथुआ, इन सब्जियों का, सरसों का साग बना के दें और इससे ताकि बच्चों को सारे पौष्टिक तत्व मिल सकें।